हेलो दोस्तों, welcome back to road to IIT। और Integral Calculus की uh, जो हमारा Full Course है उसमें ये हमारा नेक्स्ट लेक्चर है। हमने बहुत ही अच्छे अच्छे क्वालिटेटिव जो प्रीवियस एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चन है उसकी सीरीज स्टार्ट कर दी है और वही सीरीज हम आगे बढ़ाने वाले हैं, ठीक है। और लास्ट टाइम मैंने आपको एक क्वेश्चन होमवर्क में दिया था, तो आई होप कि सबने उसका आंसर मुझे Comment में दिया होगा, ठीक है। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं वही क्वेश्चन से और उसके बाद धीरे धीरे आगे बढ़ के देखेंगे कि कैसे आंसर लाना है। ओके, चला गया, चला गया, पीछे चला गया। ओके, तो ये क्वेश्चन मैंने आपको होमवर्क में दिया था, ठीक है। तो आई होप सबने ट्राई किया होगा। मैंने आपको एक हिंट भी दिया था कि अगर ऑप्शन में मुझे हर जगह टेन दिख रहा है तो उसका मतलब है कि उसका Differentiation सेक्स स्क्वायर थीटा कहीं पे होना चाहिए, ठीक है। और उस हिसाब से मैं सिंप्लीफाई करके आंसर लाने का ट्राई करूंगा और वही अप्रोच जो मैंने आपको बोला था वही अप्रोच से मैं आपको आज क्वेश्चन ये सॉल्व करके दिखाऊंगा, ठीक है। पहले मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ। क्वेश्चन दिया है हमें, जस्ट अ सेकंड, क्वेश्चन दिया है हमें integration sec raise to four by nine theta into cosec raise to fourteen by nine into d theta, ठीक है, थीटा डी थीटा, ठीक है, ये क्वेश्चन दिया है। अब जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि मुझे क्या चाहिए, मुझे कुछ भी करके सेक्स स्क्वायर थीटा ऊपर चाहिए, कोई नहीं, आ, ये क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे ही मैं कर देता हूँ सेक्स स्क्वायर के साथ multiply divide, sec square theta ये हो गया divided by sec square theta ये भी हो गया, और यहाँ पे जो क्वेश्चन था मैंने वही का वही लिख दिया है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे cosec raise to fourteen by nine d theta, okay, no problem, no problem. अब देखिए इसको तो मैं संभाल के रखूंगा क्योंकि न्यूमरेटर में मुझे सेक्स स्क्वायर थीटा और डी थीटा चाहिए, इस दोनों को मैं संभाल के रखूंगा। अब बाकी सबको सिंप्लीफाई कर दूंगा। देखिए Integration, अब मुझे सेक कॉस को टेन में अगर कन्वर्ट करना है, सेक और कॉसेक को टेन में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए साइन कॉस में कन्वर्ट करना पड़ेगा और साइन बाय कॉस मेरा हो जाएगा, क्या हो जाएगा मेरा टेन, ठीक है, ओके, नो प्रॉब्लम। यहाँ पे है sec square theta d theta मैंने लिख दिया है, नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम। अब देखिए यहाँ पे है सेक रेस टू क्या है ये सेक्स स्क्वायर थीटा, यहाँ पे है sec raise to four by nine theta, तो नीचे आएगा अगर ये तो ये हो जाएगा sec square two minus four by nine theta, और ऊपर क्या बचा है मेरा कॉसेक फोर्टीन बाय नाइन, यहाँ पे है डी थीटा, ठीक है। आई होप सबको समझ में आया होगा। ये हो गया डी थीटा, आप तो नहीं लिखना, यहाँ पे लिख दिया मैंने सेक्स स्क्वायर थीटा, यहाँ पे डी थीटा जो मुझे चाहिए वो मैंने बचा के रखा है। ऊपर क्या हो जाएगा देखिए, ऊपर हो जाएगा cosec whole raise to fourteen by nine और नीचे क्या हो जाएगा two minus four by nine that is nine eighteen O M G. ये देखिए ये भी फोर्टीन बाई नाइन आएगा, ठीक है, थीटा थीटा, ठीक है, ये भी फोर्टीन बाई नाइन आएगा। देखो मतलब ये क्या हो गया, आ, ये क्या हो गया, आ, ये मेरा हो गया Integration वन अपॉन साइन होगा, ये कॉसेक मतलब वन अपॉन साइन, और ये ऊपर कॉस, तो नीचे मेरा आ जाएगा tan fourteen by nine theta, और ऊपर क्या है मेरा, ऊपर है मेरा sec square theta d theta. I hope ये चीज सबको अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है। मैंने क्या किया, ध्यान से देखिए मैंने क्या किया है, मैंने सिर्फ सेक्स स्क्वायर थीटा के साथ मल्टीप्लाई किया based on the option that I have, और फिर मैंने फॉर्म जनरेट किया और मुझे ये इजीली, बहुत ही इजीली मुझे ये फॉर्म मिल गया, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, इसको ऊपर ले जाऊंगा, तो ये क्या हो जाएगा, देखिए एक और पेज ले लेता हूं, ये हो जाएगा integration tan minus fourteen by nine theta into sec square theta d theta, ठीक है। अब फंक्शन है और बगल में उसके Differentiation है, तो मैं पावर रूल अप्लाई कर सकता हूँ, नो नीड टू अज्यूम कि t is equal to tan theta और सो, uh, uh, मतलब sec square theta d theta is d t और फिर पुट करो, ठीक है। करना चाहो तो वो कर सकते हो, लेकिन मैं नहीं करूंगा, इसको सीधा इंटीग्रेट कर दो। ये मुझे पता है ये फंक्शन है, इसका डेरिवेटिव है, तो ये क्या हो जाएगा, tan raise to minus fourteen by nine plus one divided by minus fourteen by nine plus one plus c, ठीक है। तो ये मेरा क्या आंसर, फाइनल आंसर मेरा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस फोर्टीन बाई नाइन है और नाइन यहाँ पे चला जाएगा, तो ये हो जाएगा डिवाइड में minus five by nine, okay, और ऊपर भी हो जाएगा tan raise to minus five by nine theta plus c, ठीक है। तो according to that minus nine by five tan minus five by nine theta plus c is my correct answer. I hope सबको समझ में आया होगा। So right answer is option number B, B मेरा करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। देखिए कैसे हमने ऑप्शंस का यूज करके इसका करेक्ट अप्रोच फाइंड किया है, ठीक है। ऑप्शन का यूज करके कैसे हमने करेक्ट अप्रोच फाइंड किया है, ठीक है। बहुत बार Integration में यही होता है कि ऑप्शन का यूज करके हम करेक्ट अप्रोच फाइंड कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Again a very good, a very सुंदर क्वेश्चन, ठीक है। क्या बोला है, the anti derivative, anti derivative मतलब integration, anti derivative of f of x is equal to one upon three plus five sine x plus three cos x whose graph passes through the point zero comma zero is, मतलब यहाँ पे सी नहीं आएगा। जब भी हमें कोई पॉइंट दे दिया होता है तब हम क्या करते हैं, जो हमारा आंसर आता है उसमें जीरो जीरो पुट करके हम सी की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं ऑलवेज, ठीक है। तो यहाँ पे सी नहीं आएगा, देखिए आपको कहीं पे भी सी नहीं दिखेगा, ओके ओके नो प्रॉब्लम। अब देखिए मुझे आ, फिर से बता रहा हूँ कैसे हम क्वेश्चन में से आंसर में जाएंगे, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ पे आ, क्या हो रहा है, यहाँ पे मुझे दिया है three plus five sine x plus three cos x, okay no problem. और ऑप्शन में मुझे हर जगह दिख रहा है L N one plus five by three tan x by two, इस तरह से कुछ मुझे दिख रहा है, ठीक है, ओके आ, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां से मुझे ऐसा इक्वेशन बनाना पड़ेगा कि नीचे टेन का फॉर्म जनरेट हो, और अगर मुझे नीचे टेन जनरेट करना है तो ऊपर मुझे क्या करना पड़ेगा, ऊपर मुझे करना पड़ेगा सेक्स स्क्वायर थीटा, तभी मैं sec square theta d theta करके जैसे हमने आगे किया था वैसे कर पाऊंगा, ठीक है। देखिए मैं कहां से कहां जा रहा हूं, मुझे ऑप्शन में टेन दिख रहा है और वो भी एल एन है, तो एल एन कब आता है, जब वन अपॉन एक्स का हम Integration करें तब हम उसे एल एन लिखते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे अगर टेन वाला फंक्शन है तो ऊपर मुझे सेक्स स्क्वायर चाहिए, तभी मैं एल एन और टेन को कनेक्ट कर पाऊंगा। लेकिन यहाँ पे है साइन कॉस, तो मैं साइन कॉस को एल एन में कन्वर्ट करने का ट्राई करूंगा। आई होप ये चीज सबको समझ में आई होगी, ठीक है। तो अब उसको कैसे करना है वो हम पहले थोड़ा देखते हैं, ठीक है। ओके, यहाँ पे है three plus, okay okay no problem, okay किसको कैसे करते हैं हम देखिए, वन अपॉन यहाँ पे थ्री है, वन प्लस कॉस एक्स मैं लिख देता हूँ, थ्री कॉमन और प्लस फाइव साइन एक्स, ठीक है। ओके, अब क्या हो जाएगा ये देखिए, ये हो जाएगा थ्री वन प्लस कॉस मतलब two cos square angle half plus यहाँ पे हो जाएगा फाइव इंटू साइन एक्स मतलब two sine x by two into cos x by two. बहुत ही सुंदर। अब देखिए यहाँ पे हो जाएगा वन अपॉन, ये मैंने क्यों किया पता है, क्योंकि अगर मुझे कंप्लीट टेन में कन्वर्ट करना था तो यहाँ पे ये कांस्टेंट हो रहा था, अगर मैं पूरा साइन में डिवाइड करता तो ये टेन हो जाता, ये कॉस कैंसिल हो जाता, लेकिन यहाँ कॉस आ जाता। तो मुझे ये एक तीन टर्म में से दो टर्म करना था, that's why I have done this. अब देखिए यहाँ पे हो जाएगा ये six cos square x by two, okay no problem, plus यहाँ पे हो जाएगा ten sine x by two into cos x by two, no problem at all, ठीक है। अब मुझे इसको किस में कन्वर्ट करवाए, टेन में, टेन में कन्वर्ट करना है तो ये कॉस स्क्वायर को हटाना पड़ेगा, तो मैं इस ऊपर नीचे कॉस स्क्वायर से डिवाइड कर दूंगा तो उसका क्या फायदा होगा, ऊपर sec square x by two आ जाएगा जो मुझे हमेशा चाहिए, और नीचे क्या आ जाएगा, cos x by two cancel हो जाएगा तो नीचे आ जाएगा मेरा टेन एक्स बाई टू, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डिवाइड करता हूँ, what I will do is I will divide numerator and denominator by cos square x by two, ठीक है। तो उसका क्या हो जाएगा देखिए, ऊपर हो जाएगा sec square x by two d x और नीचे हो जाएगा वन, सॉरी यहाँ पे ये कैंसिल हो जाएगा तो ये हो जाएगा सिक्स प्लस साइड में आ जाएगा टेन और क्या आ जाएगा ten tan x by two, ठीक है। तो आई होप ये जो है इसको हमने कन्वर्ट कर दिया है इसमें। अब इसका हम Integration करना हमारे लिए बहुत ही रद्दी काम है। कैसे, क्योंकि यहाँ पे मुझे टेन दिख रहा है, यहाँ सेक्स स्क्वायर दिख रहा है, तो मेरे मेरे लिए बहुत बच्चों का खेल हो गया। आप देखिए, तो इसको मैं क्या करूंगा, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, आ, मेरा Integration क्या बचा है, sec square x by two divided by tan x by two plus six d x, ठीक है, ये बचा है। तो बहुत ही सिंपली मैं यहाँ पे एक्स बाई टू है तो यहाँ पे टेन एक्स बाई टू का क्या होगा, sec square x by two into one by two, तो यहाँ पे फाइव कॉमन ले लेता हूँ, फाइव कॉमन ले लिया तो Integration में क्या बचा, Integration में बचा sec square x by two और नीचे आ जाएगा two tan x by two plus यहाँ पे सिक्स बाय फाइव, ठीक है। आई होप यहाँ पे सबको समझ में आया होगा। अब मेरा काम खत्म हो गया, अब मेरा आंसर मुझे मिल गया है इजीली, ठीक है। मैंने क्या किया यहाँ पे, आ, यहाँ पे मैंने फाइव कॉमन लिया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसका Differentiation क्या होगा, two into tan x by two का differentiation sec square x by two इंटू यहाँ पे हो जाएगा वन बाई टू, ठीक है। तो ये टू टू कैंसिल, तो sec square x by two जो हमें ऊपर चाहिए वो प्लस सिक्स बाई फाइव का क्या होगा, सिक्स बाई फाइव का Differentiation हो जाएगा जीरो। तो नीचे फंक्शन है, ऊपर उसका Differentiation है, नीचे है मेरा फंक्शन और ऊपर है मेरा उसका Differentiation, ठीक है। तो उसके लिए मेरा आंसर क्या आता है, आ, यहाँ से मैंने फाइव कॉमन लिया था, ठीक है, फाइव कॉमन लिया तो अंदर क्या बचा टू और ये सिक्स बाय फाइव, ठीक है। चलिए तो ये मेरा आंसर आ जाएगा वन बाई फाइव एल एन, अंदर आ जाएगा two tan x by two plus six by five, ठीक है, प्लस सी। आई होप यहाँ तक सबको समझ में आया होगा, ये मेरा डायरेक्ट आंसर बन जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा मैं और सिंप्लीफिकेशन चाहूँ तो सिंप्लीफिकेशन मैं कर सकता हूँ टू कॉमन लेके, ठीक है, लेकिन उसकी मुझे नहीं लग रही कोई ज़रूरत है। और यहाँ पे हमें दिया था कि एट जीरो जीरो हमें फाइंड करना है, तो ये पासिस थ्रू जीरो जीरो बोला है, तो ये किसका आंसर आ गया, this is nothing but y, y हमें ये मिल गया है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, y is equal to zero रख दूंगा, वन बाय फाइव है, एल एन एक्स जीरो रखूंगा तो tan zero zero, zero into this zero plus ये भी जीरो, तो मेरा अल्टीमेटली ये अंदर आ जाएगा जीरो प्लस सी, तो सी भी मेरा क्या आ गया जीरो, सी जीरो आ गया, तो मेरा y का फाइनल इक्वेशन क्या है, y मेरा हो जाएगा one by five L N, यहाँ पे हो जाएगा two tan x by two plus six by five, ठीक है। आई होप यहाँ तक सबको ये चीज एकदम अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है। तो ये मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ऐसा आंसर क्या मुझे दिया है, नहीं, मुझे कैसे में दिया है, फाइव बाई थ्री के टर्म में दिया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, घबराना नहीं है, बिल्कुल घबराना नहीं है। मुझे फाइव बाई थ्री के टर्म में दिया है, तो अगर मुझे फाइव बाई थ्री चाहिए तो मैं क्या करूंगा, इसको टू के साथ डिवाइड कर दूंगा। तो अगर टू के साथ डिवाइड करता हूं तो क्या हो जाएगा, एल एन यहाँ पे हो जाएगा, आ, ये हो जाएगा, अच्छा इसको सिक्स बाई फाइव से पूरा डिवाइड कर देता हूं तो ये क्या हो जाएगा वन प्लस यहाँ पे हो जाएगा five by three tan n x by two, क्योंकि हमें आगे वन भी चाहिए, ठीक है, वन भी चाहिए, तो मैंने सिक्स बाई फाइव से डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो ये मेरा फाइनल आंसर बन गया one by five L N one plus five by three tan x by two. I hope ये चीज़ सबको समझ में आई होगी, बहुत ही ईजी है और आ, हमारा आंसर बन गया ये ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। This will be my correct answer. I hope सबको समझ में आया होगा अच्छे से, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा सुंदर क्वेश्चन था, लेकिन हाँ अप्रोच कैसे हमें पता चल रहा है, ऑप्शन देके, ऑप्शन से मैं आइडिया लगा रहा हूँ। देखिए आपके सामने ही मैं सॉल्व कर रहा हूँ ये क्वेश्चन, ना मैंने कभी पहले देखा है आ, ना मैंने सॉल्व किया है, मैंने आपके सामने ही सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। तो आई होप सबको मजा आ रहा होगा। ओके, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल है, लेकिन हाँ अच्छा है। Integration cos raise to four x बोला है और हमें ये उसका आंसर दिया है। यहाँ पे ए बी सी डी की वैल्यू है और हमें ए बी सी की वैल्यू पूछी है। सिंपल, हम इसका Integration करेंगे और हम ए बी सी को इसके साथ जो फाइनल आंसर आएगा cos raise to four x d x का, उसको हम इसके साथ कंपेयर करेंगे, ए बी सी की वैल्यू निकालेंगे और हमारा आंसर लिख देंगे। ये आप करिए होमवर्क में। नेक्स्ट टाइम मैं जब आऊंगा तब आपको पहले इसका आंसर दूंगा और फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। So till then thank you for watching this video guys. Please like कर दीजिए, आपको पसंद आया तो Share करिए और ज़्यादा से ज़्यादा Comment कीजिए। अगर कोई डाउट है तो आप Comment करिए, आपका कोई क्वेश्चन है तो भी Comment करिए। Thank you.